november का महीना चल रहा है, अभी गुलाब पे आप प्रूनिंग कैसे कर सकते हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फूल आए और निखर कर। अगर अक्टूबर में आप नहीं कर रही हैं प्रूनिंग और उसमें प्रूनिंग अब ज़रूरी है, और अगर आपका गमला में है या कहीं पे है उसे प्रूनिंग कर दे। हार्ड प्रूनिंग अभी चाहिए और उसके बाद हार्ड प्रूनिंग जैसे ही होगा वैसे ही ये गुलाब फूल देना स्टार्ट कर देगा। उसके बाद इतना सूट निकलेगा उतना ही ज़्यादा फूल निकलेगा इसमें। और अमरूद में यही खासियत होता है, जो जितना सूट मतलब कटिंग से जितना सूट निकले उतना वो फ्लावर देगा। अगर इसमें खाद की बात करें तो मैं तीन ऐसा खाद बताऊंगा जिसको आप दे दीजिएगा तो वो जा के इतना अच्छा फूल देगा जो आप जान के चौंक जाइएगा। ये देखिए मेरा गुलाब का मतलब ये क्यारी में लगाया हुआ है। आप गमला में अगर लगा रहे हैं तो बारह से तेरह बारह इंच से ऊपर का गमला जितना भी हो उसमें लगाइए। पहले नीचे का थोड़ा मिट्टी खन दीजिए, उसमें जो भी खाद हम बताएंगे वो सब डाल दीजिए। मैं इसमें तो पहला नंबर इसमें खाद देने का बात करूँ तो मैं ऐसा ऐसा खाद दिया हूँ जो आप जान के चौंक जाइएगा। और ये मेरा बहुत अच्छा प्लांट है और इसे मतलब अभी ये पिछला वीडियो है, ये देखिए ये अब सूखने लगा था ऊपर से, इसलिए इसका डेड हेडिंग बहुत अच्छा प्रूनिंग कर दिए हैं, पूरा कटिंग कर देंगे। और इसमें तीन चीज़ की आवश्यकता होगी। मैंने साफ से इसको पहले आप कोई भी फंगिसाइड से पहले इसे सैनिटाइज कर लें या सैनिटाइज़र से भी सैनिटाइज कर सकते हैं। एक एक बात हम बताना भूल जाते हैं, इसमें मेरा ऐसे एक गलती हो गया था, मैं इसका जो है नीचे से प्लांट निकल गया था, उसमें भी मुझे फूल आया कलब वाला भी, लेकिन नीचे जो कलर इसका था वो बदल गया था। और उसे मैं इधर आके जब वो फूल दिया था तब मुझे पता चला था जो ये मतलब कलर इसमें दो रंग का हो गया है, तो मैं उसे अच्छी तरह से प्रूनिंग कर दिया हूँ। अब नीचे वाला मुझे बचाना है। अब देखिए नीचे वाला मुझसे बचता है या नहीं बचता है। ऐसे तो नीचे से इस यही जो डाली है, ये नीचे वाला जो डाली है ये अलग वैरायटी है ये वाला, और वो अलग वैरायटी है। रेड में ही वो दो रंग का रेड हो गया है। अब देखिए इसको बचाना है मुझे और इसे बचा लेंगे तो आप समझ सकते हैं जो ये प्लांट बहुत अच्छा ग्रो कर जाएगा। इसमें आपको बात करें, मैंने चूना पहले इसमें डाल दिया हूँ, थोड़ा थोड़ा चूना दिया हूँ, मतलब दो ग्राम का हिसाब से दिया हूँ। आप भी दो ग्राम के हिसाब से दीजिए प्रति प्लांट, या तीन चार पाँच ग्राम के हिसाब से। मैं इतना ही डाला हूँ क्योंकि इसमें जो भी फंगिसाइड मैं डालने से पहले ये सब काम कर दिया हूँ, क्योंकि मैं फंगिसाइड जो है चैम्पियन कंपनी का लिया हूँ। मेरे पास इतना बड़ा फंगिसाइड है और इसे मैं घोलूँगा। दो ग्राम से तीन ग्राम फंगिसाइड भी इसे चाहिए। अगर चूना इसी में डालना चाहते हैं, अगर आपके पास कौन वाला चूना हो, जो लाइम मतलब चूना आता है घर में खाने वाला, जो खाने के साथ चूना आता है वो भी डाल सकते हैं। पान के दुकान पे भी चूना मिल जाएगा।
जिसे पोताई किया जाता था वही चूना आप डालिएगा। ये फंगिसाइड मैं इसलिए डाल रहा हूँ और इसे भर के अच्छी तरह से बना दूँगा और इसे अच्छी तरह से बना के और इसे मैं जहाँ जहाँ उसका कटिंग किया हूँ वहाँ वहाँ मुझे एक एक जगह लगा दिया हूँ और वो लगा के उसके बाद देखिएगा मेरा कितना अच्छा। ऐसे तो एडेनियम का प्लांट पे भी सॉगिंग कर दिया हूँ, क्योंकि एडेनियम का प्लांट में पंद्रह दिन पे तो हमें करना ही होता है और एजेलिया का भी कर देना पड़ता है। यही मैं जो घोरा हूँ इसी से कर देता हूँ और जो बचा इसमें तो इसमें मैंने पहली बार इसका जितना मतलब जहाँ जहाँ से हुआ है, ऐसे तो एक ड्रॉप लेने से बहुत अच्छा हो जाता है। एक एक ड्रॉप ही उस पर डाल दीजिए, उससे ठीक रहता है, लेकिन ऐसे करके मैं डाल दूँगा। देखिए जैसे मैं डाल रहा हूँ ऐसे ऐसे धीमे धीमे आप पूरा जहाँ जहाँ कटिंग किए हैं वहाँ से आप डाल दीजिए। उसके बाद देखिएगा वो कटिंग से बहुत अच्छा नीचे से सूट निकलना स्टार्ट कर देगा। उसे जैसे ही यहाँ से नीचे से सूट निकलेगा, पूरा सूट निकलना चाहिए और पूरा कटिंग अच्छी तरह से होना चाहिए। तिरछा भी कटिंग आप कर सकते हैं, गोल कटिंग करना चाहते हैं तो ये अगर कटिंग आप कर लीजिए तो उसे फिर दूसरा गमला में लगा दीजिए, उससे भी प्लांट हो जाता है। और प्लांट में यही होता है, दो चार वेराइटी ऐसा होता है जिसका मतलब कटिंग आप लगा दीजिएगा तो वो फिर प्लांट बनता है तो वो फूल नहीं देता है। लेकिन ये सब वेराइटी, कुछ वेराइटी ऐसे हैं जिसका फूल आराम से बन जाता है। मैं इस पे भी लगा देता हूँ और मैंने चूना डाल दिया हूँ। पहले इसे निराई गुराई नीचे से कर दूँगा और इसे मिट्टी निकाल के फिर मिट्टी बदल दूँगा और उसमें वर्मी कंपोस्ट, जो वर्मी कंपोस्ट एकदम सड़ा हुआ गला हुआ वैसा वर्मी कंपोस्ट थोड़ा इसमें मिट्टी में भी डाल दिया हूँ। खूब अच्छी तरह से निराई गुराई कर दिया हूँ। इसमें जो है अगरबत्ती उगरबत्ती का रख दिया जाता है, क्योंकि अब अगरबत्ती वाला जो होता है वो गमला ही में ही छोड़ दिया जाता है, उसका जो पैकेट आता है, क्योंकि इसलिए छोड़ा जाता है जो वो अपना गल के इसी में खाद बन जाए, जो उसे तो जलाना रहता नहीं है। इसलिए मैं इसमें जो कचरा लग रहा है वो वही है। और बगल में आपको तुलसी का प्लांट है, उससे भी कचरा हो गया है और इसे अच्छी तरह से सॉगिंग कर दिया हूँ। आपको स्प्रे है तो स्प्रे मशीन से भी आप इसे डाल के अच्छी तरह से बांट दीजिएगा तो वो बहुत अच्छा हो जाएगा। जितना नया सूट आएगा उतना ही ज़्यादा फ्लावर देगा। और इसमें सबसे मेन काम करना होगा, अगर आप ऑर्गेनिक करना चाहते हैं, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक का कोई बात नहीं है, मिक्स वाला जो खाद आता है वो हाफ हाफ चम्मच आप सबको दे दीजिए। मिक्स में बहुत सारा चीज़ बर्ड बर्ड बिल हॉट बिल सब चीज़ मिला के दिया जाता है। अगर बर्न बिल हॉर्न बिल नहीं देना चाहते तो वो नहीं भी दे सकते हैं। उसके लिए ह्यूमिक एसिड का बहुत अच्छा काम होता है। ह्यूमिक एसिड का मैं देखिए एक एक मुट्ठी मैं इसमें दोनों में डालूँगा और एक एक मुट्ठी मेरे पास दो ही प्लांट, मतलब ऐसे तो आठ नौ प्लांट है, सभी में एक एक मुट्ठी डालूँगा। कुछ देसी वैरायटी है ये सब, आपको मतलब वो वाला वैरायटी है जो वैरायटी इंग्लिश रोज़ के नाम से जाना जाता है। और इसे पूरा निराई गुराई कर दूँगा इसके बाद। और जैसे ही ये इसमें ह्यूमिक एसिड जितना एसिड होता है सारा चीज़ रहता है और सारी चीज़ का मैं बता दूँगा और इसे अच्छी तरह से निराई गुराई कर दूँगा, जंगल भी निकाल दूँगा, एक भी जंगल ना रहे, जैसे ये प्लांट आराम से अच्छी तरह से चले और अच्छी तरह से चले तो देखिए इसमें फास्फोरस भी रहता है और भी तरह का बहुत सारा खाद रहता है, आयरन रहता है, बहुत सारा चीज़, इसलिए एक एक मुट्ठी डाल दिया हो। जिब्रेलिक एसिड भी होता है, सारा चीज़ रहता है। इससे ये प्लांट बहुत ज़्यादा इन्हांस करेगा, बहुत सारा फ्लावर देगा। अगर मेरे वीडियो पे अभी तक देखे हैं तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब कर।